तो राम राम और नमस्कार किसान भाई आप सभी का स्वागत है अपने YouTube चैनल गोल्ड मैन कास्ताकार पर क्या आप भी एक किसान हो तो किसान होने से यह की ताजुब की बात है कि आपके पास कोई ना कोई पश्यू या गाय या भेस कुछ ना कुछ तो रहेंगा या बैल क्यो कि हमें इस पशू चेही गोबर मिलता है ना कि कोई ओनलाइन हम डाउनलोड कर सकते या नहीं कोई से हमा पीजिकल या केमिकल दरीके से उगा सकते है तो उसके लिए आपको पशू रखना ही रखना पड़ेगा तो पशू के लिए आपको पता ही होंगा हमारे महाराष्टर म में पोला होता है पोले के दिन पशु को सजाते है उनको नहीं मोहरी हमारे मारास्टर में मोर्की बोलते हैं मोर्की लगाते हैं नए कासरे लगाते हैं नहीं उस पर पेंटिंग करते हैं आप रंग देते हैं कलर देते हैं तो अब हमारे मारास्टर में हमारे कल्चर के हिसाब स सब करते हैं पन लेकिन कुछ कुछ किसान को पशिव होने के बाद ही मोरी या मोर का बनाने नहीं आता तो उनके लिए आज वीडियो हम में बना रहा हूं तो इसके लिए आपको सिर्फ ये बारा फूट 10 mm की रसी लेनी होंगी आप नाइलोन की ले सकते हो या सब्टरी सब्ट सकते हो इस रस्ची को आगुठी के बीच इसा इंचीरह रकना पड़ेंगा ठी ए इसे एदर का सिर्फ थोड़ासा इस अंगुली के बीच से निकालना पड़ेंगा या आप देखोवीड वीडियो आप तुरा देखो आप स्टाप करके भी साकते हो आपको समझ में नई आय प्राइब प्राइब और इस आंगूली के बीच पर यहां से डालना पड़ेगा आप वीडिवीद्चा पुरा देखो फिलो यही निकाल डालेंगे तो आप इस प्रकार देख सेकते हो हमारी पहली गाड सक्सेस्पुली हमने बना दिये अब हम दूसरी गाड बनाते हैं तो दूसरी गाड बने इतनी ही आसान है इस तरह इसके लिए आपको कुछ इस प्रकार ये रस्षी हाथ पर ऐसी रखनी होंगी फिर ये जो रस्षी है इस छोटे वाली रस्षी के उपर से डालने पड़ेंगी फिर ये रस्षी निचे से निकालने के बाद फिर वापस पीचे से इस रस्षी में से निकालने के बाद फिर इस छोर में से निकालने के बाद आप थोड़ा सा एक्जेस या बराबर तरीके से करने के बाद आप देख सकते आपका या आपके पशु के लिए यह मोरी बनकर तयार हो गए तो यह शी वीडियो देखने के लिए हमारा गोल्डमेन कास्तकार चैनल सब्सक्रे कीजे लेंकी वीड़ कुरा देखने के लिए